Hello friends, this is Alpana Singh. तो देखिए, आज हम आप सभी लोगों के लिए CTET hindi pedagogy के एनसीईआरटी बेस पर आधारित क्वेश्चंस को लेकर के आए हैं। तो देखिए फ्रेंड, आज हम आप सभी लोगों के साथ पंद्रह इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का डिस्कशन करेंगे जो आपके एनसीईआरटी प्लस पेडागॉजी के हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए जो लोग अभी तक हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किए वो लोग कर दीजिए। हमारा चैनल है at the rate learn with Alpana. आइए फ्रेंड्स, तो देखते हैं हम लोग सबसे पहला क्वेश्चन की हमारा पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो देखिए यहाँ पर है कि भाषा में संप्रेषणात्मक भाषा शिक्षण शिक्षार्थियों को किस तरह के अवसर देने पर बल देता है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि भाषा में जो संप्रेषणात्मक भाषा शिक्षण होता है, ठीक है, वो शिक्षार्थियों को किस तरह के अवसर देने पर बल देता है। पहला ऑप्शन है फ्रेंड्स, कक्षा में मुक्त रूप से मातृभाषा का प्रयोग करने के लिए। दूसरा है ऑप्शन, कंठस्थ किए हुए संवाद को सही उच्चारण के साथ दोहराने के लिए। और तीसरा ऑप्शन है फ्रेंड्स की लक्ष्य भाषा में उद्देश्यपूर्ण बातचीत में भाग लेने के लिए। और लास्ट ऑप्शन है चौथा आपका कि लक्ष्य भाषा में संरचना के प्रतिमानों का अभ्यास करने के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका जो करेक्ट ऑप्शन है आपका वो जो आपके संप्रेषणात्मक भाषा होते हैं वो शिक्षार्थियों को लक्ष्य भाषा में उद्देश्यपूर्ण बातचीत में भाग लेने के लिए बल देता है। ओके फ्रेंड्स, आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा क्या कहता है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा अगला क्वेश्चन है कि भाषा अधिगम के लिए कथा वाचन का एक युक्ति के रूप में उद्देश्य नहीं है। फ्रेंड्स यहाँ पे क्वेश्चंस को ध्यान से देखिएगा क्योंकि यहाँ पर नॉट वाले क्वेश्चन पूछे हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो पहला ऑप्शन है अपनी ही तरह से कहानी कहने के अवसर देना। ठीक है, दूसरा है शिक्षार्थी को नैतिक शिक्षा देना। तीसरा है बच्चों को विविध संस्कृतियों वाला अनुभव देना। चौथा है कल्पनाशीलता और रचनात्मकता के प्रयोग को प्रोत्साहित करना। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका नहीं पूछा है तो आपका नहीं ऑप्शन यही टू है। ठीक है, टू ही आपका सबसे गलत है, तो जो गलत है वही सही होता है कि शिक्षार्थियों को नैतिक शिक्षा देना। ठीक है, आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स हमारा क्या है। देखिए फ्रेंड्स, हमारा अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि एक पाठ्य सामग्री को पढ़ने के बाद बालक संसार के प्रति अपने ज्ञान के संदर्भ में विषय वस्तु पर चिंतन करता है। बालक द्वारा इस्तेमाल किए गए पठन के इस उपकौशल को क्या कहा जाएगा? ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर देखिए आपका सबसे पहला ऑप्शन है कि वैश्विक समझ, दूसरा है फ्रेंड्स ऑप्शन स्थानीय समझ, तीसरा है पाठ्य वस्तु को सरसरी तौर पर पढ़ना और चौथा है फ्रेंड्स पाठ्य सामग्री की व्याख्या करना। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर क्वेश्चन आपसे पूछा क्या है कि जो एक पाठ्य सामग्री है, ठीक है, बालक जो है उसे पढ़ने के बाद बालक संसार के प्रति अपने ज्ञान के संदर्भ में विषय वस्तु पर चिंतन करता है। ठीक है, और बालक द्वारा इस्तेमाल किए गए पठन के इस उपकौशल को क्या कहा जाएगा? तो देखिए फ्रेंड्स, जो आपका ये उपकौशल है उसे क्या कहा जाएगा? तो यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा कि पाठ्य सामग्री की व्याख्या करना। ठीक है फ्रेंड्स, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये ऑप्शन जो है फ्रेंड्स, ये आपका सही ऑप्शन सीबीएसई ने माना है, ठीक है, कि पाठ्य सामग्री की व्याख्या करना। आइए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा क्या है। तो देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन है कि कक्षा पाँच में, ठीक है, कक्षा पाँच में भाषा अधिगम के उच्च स्तरीय चिंतन कौशल के आकलन के लिए कौन सा सर्वाधिक उपयुक्त कार्य है। तो पहला है फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए पहले आप लोग क्वेश्चन को समझ लीजिए, ठीक है, कोई कक्षा पाँच में है, ठीक है, भाषा अधिगम के उच्च स्तरीय चिंतन कौशल के आकलन के लिए कौन सा सर्वाधिक उपयुक्त कार्य है। यहाँ पर पहला ऑप्शन है फ्रेंड्स कि रहीम नाश्ता कर रहा है, वाक्य का विश्लेषण करें। दूसरा है वृक्षों के, वृक्षों के संरक्षण पर एक अनुच्छेद लिखिए। और तीसरा ऑप्शन है कल्पना करें कि आप एक रिपोर्टर हैं और पानी की कमी से जूझ रहे एक गाँव में गए हैं, ठीक है, शोध करें और 300 शब्दों में एक रिपोर्ट लिखें। चौथा ऑप्शन है शब्द जाल में भोजन से संबंधित शब्द लिखें। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपका सबसे सर्वाधिक उपयुक्त कार्य हो जाता है, ठीक है, वो आपका क्या हो जाएगा, यही थर्ड वाला होगा कि कल्पना करें कि आप एक रिपोर्टर हैं और पानी की कमी से जूझ रहे हैं, एक गाँव में गए हैं, ठीक है, जहाँ पर पानी की कमी से जो लोग जूझ रहे हैं उसी गाँव में आप गए हैं, तो वहाँ पर आप शोध करिए और 300 शब्दों में एक रिपोर्ट लिखिए, ठीक है, ये आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाता है। आइए फ्रेंड्स अब हम अपनी अगली क्वेश्चन की ओर का चलते हैं और देखते हैं कि हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है। देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन है कि एक अध्यापक ने पहचान की, ठीक है, कि बहुत से विद्यार्थी अंग्रेजी वर्णमाला की एक समान ध्वनियों को व्यक्त करने में असमर्थ हैं। अध्यापक का मत है कि प्रथम भाषा के अवरोध के कारण है, ठीक है। यहाँ पर देखिए आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि अध्यापक पहचान किया कि बहुत से विद्यार्थी हैं जिनमें अंग्रेजी वर्णमाला की एक समान ध्वनियों को व्यक्त करने में असमर्थ हैं, ठीक है। तो अब अध्यापक का क्या मत है कि यह प्रथम भाषा के अवरोध के कारण है, इसलिए बच्चे सॉरी इसलिए देखिए पहला ऑप्शन है इसके बारे में कुछ नहीं करना चाहिए। दूसरा है श्रवण प्रशिक्षण एवं अभ्यास की आवश्यकता है। तीसरा है यह समझ को बाधित करेगा। चौथा है फ्रेंड्स यह अंग्रेजी के प्रयोग को बाधित करेगा। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो सबसे करेक्ट आपका ऑप्शन हो जाता है वो आपका यही सेकंड होगा कि श्रवण प्रशिक्षण एवं अभ्यास की आवश्यकता है, ठीक है। आइए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग क्या है हमारा। तो देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स की निपुण भारत मिशन, ठीक है, निपुण भारत मिशन के लक्ष्यों के अनुसार कक्षा तीन के अंत तक साक्षरता के लिए बुनियादी साक्षरता एवं गणित के अधिगम उद्देश्य क्या है। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, निपुण भारत मिशन के लक्ष्यों के अनुसार, ठीक है, निपुण भारत मिशन लक्ष्यों के अनुसार कक्षा तीन के अंत तक, ठीक है, साक्षरता के लिए बुनियादी साक्षरता एवं गणित के अधिगम उद्देश्य क्या है, यहाँ पर आपको बताना है। ठीक है फ्रेंड्स, पहला ऑप्शन है यहाँ पर एक मिनट में समझ के साथ कम से कम सौ शब्द पढ़ना। दूसरा है कम से कम दो से तीन अक्षरों से बने सरल शब्दों को पढ़ना। तीसरा है आयु के उपयुक्त किसी अपठित साम, पाठ्य सामग्री से कम से कम चार से पाँच सरल शब्दों वाले छोटे छोटे वाक्यों को पढ़ना। और चौथा है फ्रेंड्स, एक मिनट में समझ के साथ कम से कम साठ शब्द पढ़ना। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर देखिए आपका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ये आपका यही होगा, फोर्थ की एक मिनट में समझ के साथ कम से कम साठ शब्द पढ़ना। ठीक है फ्रेंड्स, यही आपका निपुण भारत मिशन का लक्ष्य है। ठीक है, कि जो कक्षा तीन के अंत तक साक्षरता के लिए बुनियादी साक्षरता और गणित के जो उद्देश्य हैं वो यही है कि एक मिनट में समझ के साथ कम से कम साठ शब्द पढ़ना। ओके फ्रेंड्स, आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है। तो देखिए यहाँ पर, कक्षा में मातृभाषा की मदद से द्वितीय भाषा का शिक्षण किस विधि की चारित्रिक विशेषता है? ठीक है, कक्षा में मातृभाषा की मदद से द्वितीय भाषा का शिक्षण किस विधि की चारित्रिक विशेषता है? पहला ऑप्शन है निर्देश यानी कि प्रत्यक्ष, और दूसरा ऑप्शन है फ्रेंड्स आपका द्विभाषिक। ठीक है, निर्देश तो आपका इसमें होगा नहीं फ्रेंड्स। तीसरा है व्याकरण अनुवाद, ये तो देखिए यहाँ पर नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर शिक्षण विधि की चारित्रिक विशेषता पूछा है। चौथा है आपका कला समावेशित अधिगम, ये भी नहीं होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, जो आपका मातृभाषा से द्वितीय भाषा है, ठीक है, द्वितीय भाषा का शिक्षण किस विधि के चारित्रिक विशेषता है, तो ये आपका हो जाएगा करेक्ट ऑप्शन सेकंड, द्विभाषिक। ठीक है, आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स, देखते हैं हमारा क्या कहता है अगला क्वेश्चन। देखिए यहाँ पर फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है कि एक अध्यापक का मत है कि भाषा अधिगम के लिए सामाजिक अंतःक्रियाएं एक महत्वपूर्ण उद्दीपन है। अपने इस मत के अनुसार एक अध्यापक जोड़ों और समूह में गतिविधियों का आयोजन करती है। उसका यह विचार किससे मिलता है? पहला है पियाजे से, दूसरा है चॉम्स्की, तीसरा ऑप्शन स्किनर और चौथा है फ्रेंड्स वाइगोत्स्की। तो देखिए फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट ऑप्शन है ये आपका वाइगोत्स्की जी हो जाएँगे। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए जो वाइगोत्स्की जी हैं वो सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत के प्रतिपादक हैं, ठीक है, और ये एक रूसी मनोवैज्ञानिक हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और आगे देखिए फ्रेंड्स हम आप लोगों को कुछ बता दे रहे हैं कि जो वाइगोत्स्की के अनुसार किसी शब्द का अर्थ होता है वो सामाजिक सांस्कृतिक संबंध से उपजता है। ठीक है फ्रेंड्स, इन्होंने देखिए भाषा विकास के संदर्भ में सामाजिक अंतःक्रिया पर बल दिया है। किसने? वाइगोत्स्की साहब ने। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब इतना काफी है आज के लिए। आइए अगले क्वेश्चन में देखते हैं क्या है।
अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा उपकौशल पठन का उपकौशल नहीं है। फ्रेंड्स यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर आपके नॉट वाले क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है, नहीं वाले कि निम्नलिखित में से कौन सा उपकौशल पठन का उपकौशल नहीं है। पहला है फ्रेंड्स अनुमान लगाना, दूसरा है संपादन, तीसरा है सरसरी तौर पर पढ़ना और चौथा है फ्रेंड्स बारीकी से पढ़ना। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स not वाला क्वेश्चन आपसे पूछा था, तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, संपादन। यही देखिए उप कौशल पठन का उपकौशल नहीं है, तो ये संपादन आपका नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन सेकंड आपका सही हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स हमारा क्या है। देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन है कि एक बालिका अच्छी तरह से लिख नहीं पा रही है, ठीक है, कोई एक बालिका है जो कि अच्छी प्रकार से लिख नहीं पा रही है, ठीक है, अध्यापक उस बालिका पर व्यक्तिगत रूप से ध्यान देती है और अभ्यास एवं मदद के आधार पर हाथ आंख समन्वय बनाने में सहायता करती है। अध्यापक के द्वारा दी गई सहायता क्या कहलाती है? दूसरा, पहला ऑप्शन है पुनर्बलन, दूसरा है मदद करना यानी कि इसका फोल्डिंग, तीसरा है अनुकूलन और चौथा है फ्रेंड्स प्रतिरूपण। तो देखिए फ्रेंड्स जो अध्यापक है वो चित्र बनाने में उसकी, ठीक है, लेख में मदद कर रही है, तो मदद करना आपका क्या बोलता है, पाड़, ठीक है, जिसे हम बोलते हैं मदद करना या फिर इसके फोल्डिंग। तो देखिए फ्रेंड्स इसका जो राइट ऑप्शन है वो आपका सेकंड हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। आइए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं और देखते हैं कि हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है। तो देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन है कि पोर्टफोलियो का निर्माण करते समय सबसे पहला निर्णय कौन सा होना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पर देखिए पोर्टफोलियो के बारे में पूछा गया है कि उसका निर्माण करते समय सबसे पहला निर्णय कौन सा होना चाहिए। तो पहला है कि इसमें क्या-क्या शामिल करना चाहिए, ठीक है, और दूसरा है प्रविष्टियां कैसे और कब करनी चाहिए, तीसरा है यह कैसा दिखना चाहिए, चौथा है फ्रेंड्स कि पोर्टफोलियो के द्वारा मूल्यांकन कैसे किया जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स सबसे पहले इसमें पूछा गया है पोर्टफोलियो के बारे में कि निर्माण करते समय पहला निर्णय क्या होना चाहिए। तो पहला निर्णय फ्रेंड्स देखिए सबसे जो होना चाहिए वो ये होना चाहिए थर्ड कि यह कैसा दिखना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए आगे चलते हैं अब हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की ओर, ठीक है। वैसे देखिए फ्रेंड्स इसका सही ऑप्शन जो है वो तो यही होना चाहिए कि इसमें क्या-क्या शामिल करना चाहिए, लेकिन जो आपके फ्रेंड्स देखिए एनसीईआरटी है वो आपको यही थर्ड ऑप्शन सही माना है कि यह कैसा दिखना चाहिए, ठीक है, सीबीएसई वाले। आइए फ्रेंड्स अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं और देखते हैं कि हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है कि एक तीन वर्ष की बालिका पुस्तक में चित्र देखकर कहानी कहती है, यह बालिका, ठीक है, पहला है आरंभिक पाठक है, दूसरा है कथावाचक है, तीसरा है चित्र पाठक है और चौथा है आपका पारंपरिक पाठक है। तो देखिए फ्रेंड्स जो आपकी एक तीन वर्ष की जो बालिका है, ठीक है, वो पुस्तक में चित्र देखकर कहानी कहती है, तो वो बालिका क्या है, इसका सही ऑप्शन देखिए फ्रेंड्स आपका हो जाएगा आरंभिक पाठक है, ठीक है।
देखिए फ्रेंड, जो आरंभिक पाठक होता है उसका चरण तब निर्धारित होता है जब छात्र शब्द की एक दृढ़ अवधारणा का प्रदर्शन करता है, ठीक है, और वर्णमाला के अक्षरों की ध्वनि सीख लेता है। ओके फ्रेंड्स, तो उसे क्या बोला जाता है? आरंभिक पाठक, ठीक है। आइए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं फ्रेंड्स और देखते हैं कि हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा यहाँ पर अगला क्वेश्चन है कि भाषा की अध्यापिका वाक्य प्रतिरूपों के दोहराव पर अधिक बल दे रही है बजाय कि उसके अर्थ समझने पर, वह किस विधि का प्रयोग कर रही है, ठीक है। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, भाषा की अध्यापिका है वो वाक्य प्रतिरूपों के दोहराव पर, ठीक है, दोहराने पर अधिक बल देती है बजाय कि उनके अर्थ समझने पर। वो फ्रेंड्स देखिए दोहराने पर अधिक बल देती है लेकिन अर्थ को समझने पर बल नहीं देती है, ठीक है। तो वह किस विधि का प्रयोग कर रही है? पहला है व्याकरण अनुवाद विधि, दूसरा है श्रव्य भाषिक विधि, तीसरा है पारिस्थिति अनुसार उपागम, चौथा आपका संप्रेषणात्मक उपागम। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका जो करेक्ट ऑप्शन है ये आपका हो जाएगा श्रव्य भाषिक विधि, ठीक है फ्रेंड्स। भाषा जो भाषा की अध्यापिका है वो वाक्य प्रतिरूपों के दोहराव पर अधिक बल दे रही है बजाय कि उसके अर्थ को समझने पर, ठीक है। यहाँ देखिए फ्रेंड्स, वह श्रव्य भाषिक प्रक्रिया उपागम विधि का प्रयोग कर रही है, ठीक है। आइए फ्रेंड्स, हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि कोई भी बालक अपनी प्रथम भाषा कैसे वातावरण में सीखता है, ठीक है। कोई एक बालक है वो अपनी प्रथम भाषा कैसे वातावरण में सीखता है। तो पहला है आपका आतिथ्य सत्कारी परिवेश, दूसरा है निजी रूप से सिखलाने वाला परिवेश, तीसरा है औपचारिक परिवेश और चौथा है फ्रेंड स्वाभाविक परिवेश। तो देखिए फ्रेंड्स, जो बालक है वो अपनी प्रथम भाषा किस वातावरण में सीखता है, तो उसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, फोर्थ, स्वाभाविक परिवेश, ठीक है फ्रेंड्स। आइए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आज का देखिए हमारा हिंदी का लास्ट क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है हमारा कि नई शब्दावली सिखाते समय अध्यापक को क्या करना चाहिए, ठीक है। नई शब्दावली यदि हम बच्चों को सिखा रहे हैं तो अध्यापक को क्या करना चाहिए उसको यहाँ पर बताना है। तो पहला ऑप्शन देखिए फ्रेंड्स क्या है कि शिक्षार्थियों की प्रथम भाषा में, ठीक है, शिक्षार्थियों की प्रथम भाषा में अर्थ लिखना चाहिए। दूसरा है शिक्षार्थियों को संदर्भ में शब्दों का प्रयोग करने के अवसर देने चाहिए, ठीक है। और तीसरा ऑप्शन है फ्रेंड्स कि विभिन्न प्रकार के ड्रिल अभ्यासों के माध्यम से शब्दों का अभ्यास करवाना चाहिए। चौथा है फ्रेंड्स, शिक्षार्थियों को शब्द याद करने और जहां आवश्यक हो वहां प्रयोग करने के लिए कहना चाहिए। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका जो सबसे करेक्ट ऑप्शन है, हमने आपको पहले ही बोला है संदर्भ अवसर। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दोनों ही ऑप्शन सेकेंड में आया है। तो ये देखिए सीबीएसई ने भी सेकंड ऑप्शन को ही सही माना है, ठीक है फ्रेंड्स। वैसे जो ये व्याख्या दिया गया उसके अनुसार तो पहला ही सही होना चाहिए, लेकिन जो आपके सीबीएसई वाले हैं वो आपके सेकंड ऑप्शन को ही सही माना है, तो आपका सही ऑप्शन सेकंड हो जाएगा।
ओके फ्रेंड्स, तो आज के देखिए हिंदी के क्लास में हमने 15 क्वेश्चन डिस्कशन कराया है। आप लोग फ्रेंड्स देखिए हमारे सभी क्लास जितने भी क्लासेस चलाए हैं हमने उसको देखिए, हमने आपको प्लेलिस्ट आपके लिए भी बना दिया है कि ताकि आपको कोई भी समस्या नहीं है, आप हमारे चैनल पर जाइए, प्लेलिस्ट ओपन करिए और वहाँ से सारे ही तीनों ही विषयों के अध्ययन करिए। देखिए फ्रेंड्स, हम आप लोगों के लिए गणित का भी, गणित पेडागॉजी के फिफ्टीन क्वेश्चन जो आते हैं आपके उसके भी डिस्कशन कराएंगे आप लोगों को। ठीक है फ्रेंड्स, तो जो लोग देखिए अभी तक हमारे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब नहीं किए हैं वे लोग कर दीजिए। हमारा चैनल है learn with Alpana. Okay friends, तो आज के लिए इतना ही, इसके लिए thank you, bye bye.